हालो प्रेंड वेलकम टू जी के ओनलाइन टेस्ट आज का वीडियो में दोस्तों 25 क्यूशन का टेस्ट है तो आप इस टेस्ट को पुरा चरू दीजेगा तो चलिए स्टार्ट करते हैं ए रहा पहला प्रस्ण बारत के नाटक पर प्रतम सैधानतिक पुस्ता कौन है तो इसका सही इंसर है दूस्तों नाट्य सात्र अगला प्रस्ण ए रहा डायोड बल में तंतु किसका बना होता है तो डायोड बल में तंतु टंगस्टन का बना होता है पारा कितना डिगरी सिल्चिफ पर जम जाता है तो पारा को जमने के लिए 49 डिगरी मैनस में चाहिए नीमने में से कौन सा राइजोम का उधारन है तो अधरक राइजोम का उधारन होता है बारत में पूर्दगालियों ने किस अस्थान पर अपना पहला कीला का निर्मान किया था तो पूर्दगालियों ने सबसे पहले कोचिन में अपना कीला का निर्मान किया था निम्न लिखित तीन ततों में से किसका सबसे बाहरी सेल भरा होता है तो जो हिलियम नियोन आरगन है इसका बाहरी सेल भरा होता है जो अक्रिये गैस थे निम्न लिखित में से कौन सौंतंतरता सिनानी ने जेल की दिवार पर महा काव्या कमला लिखा था तो बेरी सावरकर ने जेल के दिवार पर महा काविय कमला को लिखा दे निम्न में से कौन सा समूश सम्मंधित नहीं है तो छात्र इन समूश सम्मंधित नहीं है बिश्व के सबसे उची चोटी कौन है तो बिश्व के सबसे उची चोटी कलिम मनजारो है गुलाम वन्स की अस्थापना कब हुई थी? तो गुलाम वन्स की अस्थापना 1226 में हुआ थे बीश्व के प्रत्थम नदी घाटी बहु उदेशिय प्रोजेक्ट किस नदी घाटी की है? तो इसका सही अंसर का टेनेसी नदी घाटी एक घरेलू गैस निवन में से किस रूप में संग्रहित होता है? तो घरेलू गैस किसी भी अवस्था में संग्रहित की जा सकती है एलोरा की गुफाएं कहां इस्थीत है? और अंगाबाद महरार में निमनलिकित सहरों में से कौन सा भूमत रेखा पर इस्थीत है? पुन्टी यांगाबाद